रूस के साथ युद्ध में अमेरिका की अगुवाई वाला नाटो यूक्रेन की मदद कर रहा है। इसी कड़ी में पुतिन ने मिडल इस्ट में अमेरिका के खिलाफ इरान को मजबूत कर रहा है। और इरान ने यमन के हूती, लेबनान के हिजबुल्ला और गाजा में हमास को इस्राइल के खिलाफ मजबूत कर दिया। लेकिन ऐसा लग रहा है कि पुतिन मिडल इस्ट को अमे पुर्क्स का सम्मिलन होने जा रहा है और इस सम्मिलन के बहाने पुतिन मिडलीस्ट में अमेरिका के खिलाफ अपना एक जाल बिछा रही है। और इसी कड़ी में पुतिन ने UAE के राष्टपती शेक मुहम्मद बिन जायत बिन सुल्तान अलनहान से मुलाकात की। पुतिन ने UAE के राष्टपती को अपनी घर पर एक अनौप चारिक रातरी भूज परामंतरित किया था जहां पर उन्होंने सुल्तान अलनहान को यूकरेन के साथ बंदियों की अदला बदली में मदद करने का शुक्र यादा किया। अलनके UAE के राष्टपती कलोते नहीं है जिन से पुतिन मिल रही है बलके पुतिन भारत के पीम नरेंदर मूदी, चीन के राष्टपती शी जिन पिंग और तुर्की के राष्टपती तैयब अर्दुगान और इरान के राष्टपती मसूद पेजिशक्यान से भी मुलाका पुतिन का पूरा ध्यान उन देशों को अपने पाले मिलाने का है जिनके अमारिका से मजबूत रिष्टे हैं। और बीस से ज्यादा राष्ट्रा ध्याक शामिल होंगे और पुतिन करीब बीस द्वेपक्षिबैठकों का आयूजन भी करेंगे। अब यहाँ पर गौर करने वाली बात यह है कि ब्रिक्स का ये सम्मेलर रूसी जमीन पर अभी तक का सबसे बड़ा विदेशनीती का कारिक्षम है। जो अमेरिका के सामने रूस की चौधराहट को और ज्यादा मजबूत करेगा। क्योंकि एक तरफ जहाँ पुतिन की पश्चिमी देशों से ठनी चल रही है तो वहीं दूसरी तरफ वो दुनिया के उन देशों की करीब जा रही है जिन से रूसी अर्थवेवस्था और यु पाना चाहते हैं कि जिस इंटरनाशनल स्टेज से अमेरिका ने उसे बेधकल करने की कोशिश की थी आज वही अंतराष्टे बिरादरी उसके साथ खड़ी है। इस समेलन के दौरान रूस भारत से कई एहम आर्थिक समझोते कर सकता है क्योंकि इंडियन मार्केट रूसी कमो पिक पेमेंट सिस्टम को बनाए जो दुनिया के स्विफ्ट नेटवर्क के जैसा हो और इस पेमेंट सिस्टम पर पश्चिमी प्रतिबंधू की आज भी ना आए और रूस के सपने में भारत चीन ब्राजील बेहत ही एहम है। बदले में एरान रूस के वो हत्यार चाता है जिनसे वो इसराइल के हमने का जवाब देपाए।